हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैंने कुछ ऐसे useful tips and tricks share किए हैं जो आपके मुश्किल काम है वो आसान करेंगे, साथ ही साथ ढेर सारे पैसे भी बचाएँगे। तो चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो कैसी लगती है, आपको कौन सी टिप्स सबसे बेस्ट लगी ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ देखिए मेरा पहला टिप्स होगा सब्जियों को लेकर। जब भी हम सब्जियाँ लेके आते हैं तो हम क्या करते हैं, इस पॉलीथीन में ही हम सब्जियाँ रख देते हैं। कोई कोई सब्जियाँ हम खाली करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी सब्जियाँ भी होती है जिनको हम खाली करना पसंद नहीं करते हैं या फिर कोई ऐसे जगह भी नहीं होती है उनको खाली करने के लिए। तो होता क्या है फ्रेंड्स, देखिए जो ये सब्जियाँ अगर हम पॉलीथीन में रखते हैं तो इस तरह से ये ख़राब हो जाती है और इसमें मॉइस्चराइज़र आ जाता है, यानी पानी लग जाता है ऊपर। तो ये बहुत ही हमारे लिए भी नुकसान होता है क्योंकि पॉलीथीन में सब्जियों को रखना बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भी होता है। तो इसके लिए मैं एक आपको बेस्ट उपाय बताने वाली हूँ। करना क्या है कि हमारे पास देखिए पुराने टी शर्ट होते हैं, पुराने जो कॉटन के कपड़े होते हैं, या फिर आप पिलो कवर भी यहाँ पे ले सकते हो। तो देखिए मेरे पास मेरे बच्चे का एक टी शर्ट पड़ा था पुराना, और ये देखिए अच्छा साफ़ सुथरा धुला हुआ भी है और इसमें हम अपनी सब्जियाँ रखेंगे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। इस तरह से देखिए सब्जियाँ ख़राब भी नहीं होती है और थोड़े से ही स्पेस में बहुत सारी सब्जियाँ भी आ जाती है। तो यहाँ देखिए जो भी हमारे पास भिंडी होती है, सेब होते हैं या फिर ऑरेंज, कुछ भी आप इस टी-शर्ट में रख सकते हो। रखने के बाद देखिए आपको किस तरह से सेट करना है वो भी आपको देख लेना है। यहाँ देखिए मैंने दोनों साइड की जो खुली साइड थी वो पकड़ के और देखिए गले की साइड में लेके आ गई हूँ और दोनों बाजू को हम अच्छे से इसको बांध देंगे तो ये अच्छे से पैक रहेगी। बहुत ही बढ़िया तरीका है। देखिए इस तरह से हम रख देंगे। तो अगर आपको ये टिप पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। हमारे पास देखिए इस तरह की जो फोम सीट होती है, यानी हम रेडीमेड जो कपड़े लेके आते हैं उसमें से ये फोम सीट निकलती है। इसको हम बहुत ही बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मेरे पास इस तरह का एक टुकड़ा पड़ा था और इसको मैं देखिए इस तरह से फोल्ड कर लूँगी। करने के बाद जो ऊपर का साइड है इसको हम देखिए अच्छे से मोड़ लेंगे। मोड़ने के बाद जो ये बचा हुआ पार्ट है इसको हम अंदर की तरफ टक कर देंगे। फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया है। इससे देखिए आप चाहे तो बर्तन साफ़ कर सकते हो या फिर आप देखिए मेरी तरह इसको क्या करना है कि जो बॉक्स होता है रीड का उसमें आप ये डाल देना है। तो रील वाला जो बॉक्स होता है उसमें क्या है कि सुइयाँ रखने का बहुत ज़्यादा झंझट रहता है, तो ये आप फोम लगा लीजिए। लगाने के बाद देखिए जो भी आपके पास सुइयाँ हैं वो इसमें लगाइएगा। फ्रेंड्स ये बहुत बढ़िया तरीका है। इससे देखिए आपकी सुई बहुत आसानी से मिल जाएगी और इधर उधर भी नहीं बिखरेगी। तो है ना बहुत ही यूज़फुल तरीका। इस तरह से आप फोम सीट का यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने लिया है टी-शर्ट। और होता क्या है फ्रेंड्स, कभी कभार ऐसा होता है कि हम जब भी कपड़े धोते हैं तो सारे कपड़े को हम उल्टा करके ही सुखाते हैं और उससे हम फिर से सीधा करते हैं समेटने के लिए तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो हम इस तरह से देखिए इसको सही करते हैं तो इससे हमारा टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताऊंगी, इससे क्या है कि आपका टाइम बहुत कम लगेगा और बढ़िया से ये सीधी हो जाएगी। तो यहाँ देखिए मैंने फिर से टी-शर्ट को उल्टा कर लिया है। करने के बाद देखिए दोनों हाथ को हमें साथ में डालना है इस तरह से नीचे की साइड से। डालने के बाद देखिए एक साथ ही ये थोड़े से टाइम में ये सीधी हो चुकी है। तो है ना बहुत ही बढ़िया सा तरीका। इस तरह से आप कपड़ों को जल्दी से सही कर सकते हो, यानी सीधा कर सकते हो। और अब देखिए मैं एक ट्रिक आपको और बताने वाली हूँ फोल्डिंग की। यहाँ देखिए मैंने लिया है टी-शर्ट और इसको देखिए आप हाफ में इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। करने के बाद इसको कर लेना है उल्टा और जो ये बाजू की साइड है इसको देखिए थोड़ा थोड़ा दोनों साइड में फोल्ड कर दीजिए। करने के बाद अब करना क्या है, देखिए थोड़े से ही स्पेस में आप इसको कहीं पर भी रख सकते हो। तो यहाँ देखिए गले की साइड में आपको इसको अंदर की तरफ टक कर देना है। तो देखिए कितना बढ़िया से ये इसकी फोल्डिंग हो गई है फ्रेंड्स। थोड़े से ही स्पेस में आप रख सकते हो टी-शर्ट को, या फिर आप कहीं पर जा रहे हो तो भी आप इस तरह से कपड़ों को रख सकते हो, डाल सकते हो बैग वगैरह में। तो है ना बहुत ही यूज़फुल ट्रिक, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। ये वाला जो टिप्स है ये सभी महिलाओं के लिए बहुत ही काम का है। तो देखिए इसमें मैंने एक लिया है प्लेट। प्लेट लेने के बाद हमें डालना है पाउडर। कोई सा भी आप टेलकम पाउडर ले लीजिए। लेने के बाद इसमें आपको डालना है थोड़ा सा हल्दी। जैसे कि आप आधा चम्मच पाउडर डाल रहे हो तो एक चम्मच आपको हल्दी यहाँ पे डाल देना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। करने के बाद देखिए ये हमारा एक बहुत ही बढ़िया सा सोल्यूशन बन के तैयार है। इसको आप कई तरीक़ों से यूज़ कर सकते हो, जैसे कि चींटी आती है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके इसको डाल दीजिए, चींटियाँ बिल्कुल गायब हो जाएगी। और दूसरा कि यहाँ देखिए मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे कि झाड़ू यहाँ मैंने लिया है और झाड़ू कभी-कभार क्या होता है कि इतना चिपचिपा हो जाता है, कहीं पर हम झाड़ू निकालते हैं तो इसकी जो गंदगी है वो और ज़्यादा निकलने लगती है। तो इसके लिए हमने जो सोल्यूशन बनाया है तो वो हम इस पर लगाएंगे। तो कैसे लगाना है देखिए यहाँ मैंने ये हल्दी वाला और पाउडर वाला सोल्यूशन ले लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके हम झाड़ू में लगाएंगे। लगाने के बाद अच्छे से देखिए इसको अंदर की तरफ मसलना है ताकि क्या है जो भी गंदगी है चिपचिपा है वो सारा निकल जाए। फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया तरीका है झाड़ू को क्लीन करने का। तो देखिए यहाँ मैं पूरे में अच्छे से इसको लगा लेती हूँ। और फ्रेंड्स जो ये सोल्यूशन आप लगा के ट्राई करोगे झाड़ू को तब आपको पता चलेगा कितना बढ़िया इसका रिजल्ट मिलता है।
तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने ली है माचिस, और माचिस कभी कभार होता क्या है कि इसमें मॉइस्चराइज़र आ जाता है और जलती नहीं है, इतना टाइम लगता है। तो इसके लिए एक मैं बहुत ही बढ़िया सा तरीका बताने वाली हूँ। क्या करना है कि अगर आपके भी इस तरह से हो जाए तो आपको लेना है तवा, और जब भी हम रोटी बनाते हैं तो तवा देखिए गर्म रहता है, तो हल्का फुल्का जब गर्म रहे तो आपको ले लेनी है माचिस, और देखिए जलने की जो साइड है उसकी साइड में आपको इस तरह से इसको रख देना है। तो देखिए इस तरह से, तो ये इससे ये होता है कि जो भी इसमें मॉइस्चराइज़र है वो सारा निकल जाता है और बढ़िया से ये काम करती है। तो चलिए अब हम इसको ट्राई करते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया से ये जला है। तो है ना यूज़फुल टिप्स, ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ मैंने एक लिया है बोतल, और ये जो पुराना बोतल होता है हम क्या करते हैं इसको फेंक देते हैं। आज मैं एक आपको बहुत ही बढ़िया सा इसका जुगाड़ बताने वाली हूँ। यहाँ देखिए पहले से ही ये थोड़ा बहुत तो कटा हुआ था और यहाँ मैं दोनों साइड में इसको कट कर ली हूँ। कट करने के बाद आप चाकू से या फिर कैंची से इसको आराम से कट कर सकते हो। तो ऊपर का पार्ट कट कर लिया है पूरा, और नीचे के देखिए हमें इस तरह से इसको कट करना है। और फ्रेंड्स ये जो जुगाड़ है ये क्या होता है कि उनके लिए काम आता है जिनके घर में ज़्यादा सामान नहीं होते हैं या ये स्पेस नहीं रहता है, जैसे कि बच्चे हॉस्टल में रहते हैं या फिर कोई जेंट्स अलग से रहते हैं, तो इनके लिए बहुत ही बढ़िया जुगाड़ है। तो देखिए यहाँ मैंने दो पार्ट इसके कट कर लिए हैं बोतल के, और दोनों साइड में जो पार्ट लगे थे वो अलग कर लिए। करने के बाद देखिए चाकू को गर्म करके और जो चारों कॉर्नर है कोने, वहाँ पर आपको देखिए छेद बनाने हैं, देखिए इस तरह से। तो एक बोतल में मैंने पार्ट में बना लिए हैं इस तरह से, सेम हमें दूसरे पार्ट को भी इस तरह से ही बनाना है। तो यहाँ मैंने देखिए दोनों पार्ट के चार चार छेद निकाल लिए हैं। और अब हमें एक लेना है डोरी। तो कोई भी मजबूत जो डोरी होती है इस तरह की वो आप ले लीजिए। यहाँ मेरे पास देखिए जो नाइट ड्रेस होती है यानी नाइटी से निकलती है डोरी, वो यहाँ पे मैंने ले ली है और इस तरह से मैं इसको लगाऊंगी। जैसे मैं लगा रही हूँ सेम आपको ऐसे ही लगाना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो, ताकि मुझे भी पता चले कि वीडियो कहां कहां तक पहुंच रही है और अगले वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए और मेरी जो ये वीडियो है वो आपको किस तरह की लगती है। प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताया करो। कोई भी अगर मिस्टेक लगती है तो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो, ताकि मुझे पता चले कि मेरी वीडियो में कहाँ मिस्टेक आ रही है, कौन से पार्ट आपको अच्छे लगते हैं टिप्स, तो ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइए करें। और यहाँ देखिए मैंने दूसरी डोरी ले ली है, सेम मैंने दूसरी साइड में भी इस तरह से इसको डाल दिया है। और दूसरा पार्ट जब हम लगाएंगे तो एक हमें डॉट लगानी है डोरी में, फिर हमें दूसरे पार्ट को डालना है ताकि क्या है ये नीचे ना खिसके। तो देखिए दोनों डोरी को मैंने इस तरह से लगा लिया है दोनों पार्ट में। लगाने के बाद जो ऊपर का ये है डोरी, उसको हम एक साइड में कर लेंगे और ऊपर एक होल बना लेंगे। देखिए इस तरह से बनाने के बाद अब हमें इसको कहीं पर भी हैंग कर सकते हैं। जैसे कि आप चाहे तो इसमें कोई कपड़े रख सकते हो या फिर आप जो चप्पल होते हैं, शूज़ वगैरह कुछ भी आप इसमें रख सकते हो। तो यहाँ देखिए मैं इसको लगा ली हूँ इस तरह से और जो भी हमारे पास जो शूज़ होते हैं, जूते होते हैं, वो आप इस तरह से रख सकते हो। तो कितना बढ़िया देखिए आइडिया है, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care.